मैंने ना कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया हुआ था जिसमें कि मैंने आप लोगों को यह बताया हुआ था कि एक ऐप है Exagear, जिसकी मदद से आप लोग किसी भी pc software को अपने mobile में चला सकते हो, वो भी बहुत ही आसानी से। लेकिन अब उस वीडियो में बहुत ही लोगों को प्रॉब्लम आ रही थी, सभी कोई बोल रहे थे Exagear अच्छे तरीके से सेटअप नहीं हो रहा है, तो कुछ लोग बोल रहे थे कि Exagear डाउनलोड ही नहीं हो रहा है, ये मतलब बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे थे। लेकिन आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे के सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाने वाले हैं। और उस Exagear में ये भी होता था कि आप लोग कीबोर्ड वगैरह वर्क यूज नहीं कर पाते थे, यदि आप लोगों ने सेटअप वगैरह कर लिया तो कीबोर्ड काम नहीं करता था। तो अब आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट दे देखिएगा, सारे प्रॉब्लम फिक्स होने वाले हैं। तो अब मैं आप लोगों का इंट्रो में भी ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा, सीधे चलते हैं वीडियो की तरफ लेकर। सबसे पहले हम लोग जब बात करते हैं कि Exagear ऐप को डाउनलोड आखिर कैसे किया जाए, यहीं पे बहुत ही लोगों को प्रॉब्लम होती है। तो इसको डाउनलोड करने के लिए बस आपको टेलीग्राम को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है। बहुत ही लोग बोलते हैं यार मतलब आपके टेलीग्राम चैनल पे नहीं मिल रहा है, मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे कैसे मिलेगा आपको। यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है कुछ इस तरह से Doublemind tech, ठीक, पूरा नाम आपको लिखना है, ओके, Doublemind और यहाँ से टेक, ओके। जब आप लोग पूरा नाम लिखेंगे तो वो खुद ही खुद यहाँ पे आ जाएगा, Doublemind tech in, okay. बस आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे इस प्रोफाइल पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और थोड़ा सा आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पे देख सकते हैं फाइल का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, बस आपको फाइल के सेक्शन में आ जाना है। जब आप लोग थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे ना तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सर्च का, बस आपको इस पर क्लिक कर लेना और यहाँ पे आपको सर्च कर लेना Exagear, Exagear, okay, E X A G E A R. देखिए मैंने ऑलरेडी 3 से 4 बार ये फाइल सेंड किया हुआ है और ये जिप फाइल में। तो सबसे पहले आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको इसे एक्सट्रैक्ट भी करना होगा। तो एक्सट्रैक्ट करने के लिए आप लोग प्ले स्टोर से ZArchiver ये ऐप को install कर सकते हो, ओके। तो जब आप लोग इस फाइल को ऐसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे सीधा ZArchiver आपका ओपन होगा, या तो ZArchiver में आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, जस्ट वन, ओके। यहाँ पे करता हूँ और यहाँ पे एक न्यू फाइल में क्लिक क्रिएट कर लेता हूँ, न्यू फोल्डर Exagear, Exagear के, okay, E X A G E A R, और यहाँ से डन, और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड है, तो आपसे पासवर्ड मांगा जाए तो आप लोग ध्यान से पासवर्ड भी देखिएगा, बहुत ही लोग बोलते हैं ये पासवर्ड गलत है। यहाँ पे मैं आपको दिखता हूँ, यहाँ पे आपको लिखना है Doublemind tech, D O, यहाँ पे व्यू कर देता हूँ, D O U B L E M I N D T E C H, Doublemind tech, और ये आपका डी कैपिटल में रहना चाहिए, बाकी सब स्मॉल में। बस आपको ओके पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत इजीली ये एक्सट्रैक्ट हो रहा है, ओके। अब मैं आपको दिखाता हूँ अब आपको क्या करना है। सिंपली आपको अपना फ़ोन का फाइल ओपन कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं ये फाइल क्रिएट हो गया है Exagear, Exagear विथ माउस, बस आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको इसमें दो फाइल देखने को मिलेंगे। ओके, सिंपली बस आपको इस पर टैप करना है और यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। तो कुछ इस तरह से आप लोग इंस्टॉल कर पाएंगे। अब इंस्टॉल करने के बाद आप लोग इंस्टॉल तो हो जाएगा, लेकिन अब आप लोग इसे ओपन करेंगे तो बहुत ही प्रॉब्लम आएगी। मैं आपको दिखाता हूँ वो क्या है। कुछ इस तरह से आपको fail to find Exagear image कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, तो आपको टेंशन नहीं लेना है, फिर से ओपन करना है। ये जो एक फाइल है ना, पहले ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जब वो वैसा फेल हो जाएगा आपका, उसके बाद ये जो फाइल है सेकेंड वाला, ये main dot thirty dot com, बस आपको इसे क्लिक करना है और यहाँ से मूव कर देना है। मूव या कॉपी आप लोग कुछ भी कर सकते हैं। इंटरनल स्टोरेज में आना है, यहाँ से आपको आ जाना है एंड्रॉयड में, यहाँ पे ओ बी बी और एक नया फाइल देखने को मिलेगा कॉन ये वाला। ओके, यहाँ से बस आपको इसमें मूव कर देना है। अब यहाँ से सिंपली मैं कट करता हूँ। अब कट करने के बाद मैं जैसे ही इसे ओपन करूँगा तो ये हमारा फाइनली ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ईजिली ओपन हो रहा है। मैंने वही सब जो ऑलरेडी मैंने बताया हुआ था वही बहुत ईजिली मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसा नहीं कि मैं आपको फिर से सेटअप करके दिखा रहा हूँ, मेरा फेक वीडियो था, वैसा बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग क्या मतलब बहुत ही लोग क्या करते हैं ना कि स्किप कर देते हैं। स्किप करने के बाद यदि एक भी पॉइंट आप लोग मिस कर देते हो तो फिर ये ओपन नहीं होता। ओके, तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। बस आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड थ्री लाइन पे क्लिक करना है। अब मैं आपको कुछ नया भी बताऊंगा तो आप लोग थोड़ा ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे मैनेज कंटेनर पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे एक प्लस वाले आइकन है, बस आपको इस पर क्लिक कर देना है, आपका कंटेनर क्रिएट हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे आपको ये थ्री डॉट जो दिख रहा है कंटेनर के राइट साइड, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से प्रॉपर्टी में आपको क्लिक कर देना है। आप जो भी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं या फिर जो भी क्रोम ब्राउजर वगैरह या फिर जो भी आप लोग कर रहे हैं, बस आपको वो अपना अकॉर्डिंग यहाँ पे नाम सेलेक्ट कर देना है। फिलहाल के लिए यहाँ पे मैं लिख देता हूँ विंडो लिख देते हैं। ओके, विंडोज। यहाँ पे स्क्रीन, स्क्रीन में आपको सबसे सिक्सटीन रेशियो नाइन पे सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे कलर में थर्टी टू बिट आपको कर लेना है। ओके, अब यहाँ पे जो ये जो कंट्रोल का ऑप्शन है, इसमें आपको C P ten touch pad है, इसमें आपको सेलेक्ट कर लेना है और बाकी सब कुछ डिफॉल्ट ही रहने देना है। और ये जो दो टिक है ना डिफॉल्ट कंट्रोल, इसको आपको अनटिक कर देना है। ये डिफॉल्ट शॉर्टकट वगैरह ये भी आपको अनटिक कर देना है। बैक आते हैं। बैक आने के बाद आपको क्या करना है, फिर से इस पर थ्री लाइन पे क्लिक करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ से बस आपको बहुत ईजिली आप लोग रन कर सकते हो। अब मैं आपको कुछ और भी सेटिंग्स वगैरह बताऊंगा। जब आपका पेज, मैं फ़ोन को रोटेट कर देता हूँ, ओके, तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिला। जब आप लोग ऐसे फिंगर से टैप करेंगे तो यहाँ पे ये आपका साइड हट जाएगा। अब आपको क्या करना है, जैसे आप लोग ऐसे फोर फिंगर टैप करेंगे ना, जैसे फोर फिंगर टैप करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं क्विक एक्शन आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल के लिए जैसे यहाँ पे देखिए फोर फिंगर टैप करता हूँ, यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि keyboard, full screen, hide panel, about. तो सबसे पहले तो यहाँ पे हाइड साइड पैनल कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं साइड पैनल हाइड हो गया, लेकिन ये अभी फुल स्क्रीन में नहीं है। फिर से इसे फोर फिंगर पे टैप करता हूँ और यहाँ से मैं फुल स्क्रीन कर देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा फुल स्क्रीन में हो चुका है। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये आ रही थी। अब मैं आपको एक चीज़ ये भी बता देता हूँ, यदि आपको कोई भी ऐप्स वगैरह रन रन करने pc वाले ऐप, तो वो आपको डाउनलोड फाइल में डाल देना। यहाँ पे देख सकते हैं आपके सारे के सारे डाउनलोड फाइल यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे यदि आपको माउस वगैरह भी देखने को नहीं मिल रहा है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे माउस आ गया है, यदि नहीं मिल रहा है तो अब मतलब थोड़ा सा आपको कुछ इस तरह से करना है, आपको माउस देखने को मिल जाएगा। ओके, यहाँ पे आप लोग टैप वगैरह भी करते हैं, ये राउंड को भी मैं साइड कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, जैसे आप लोग फोर फिंगर टैप करेंगे तो यहाँ पे देखने को मिलेगा एक ऑप्शन कीबोर्ड। अब मैं जैसे यहाँ पे कीबोर्ड पे टैप करता हूँ, ये हमारा कीबोर्ड ओपन ही नहीं होता है। यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, टैप करता हूँ, ये कीबोर्ड ओपन नहीं होता है, जो कि बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है। कीबोर्ड होनी चाहिए। ओके, मैं इससे इसका मतलब प्रॉब्लम बहुत ही जल्दी, इसका जो इंटरनल सॉल्यूशन है ये मैं बहुत ही जल्दी आप लोगों को बताने वाला हूँ। बट आप लोगों को एक और ट्रिक बता देता हूँ जिसकी मदद से आप लोग कीबोर्ड का यूज कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है ना, मैं आपको बताता हूँ आपको कीबोर्ड कैसे यहाँ पे लाने है Exagear में। सिंपली आपको क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ से आपको सर्च कर लेना है Doublemind tech. Okay, यहाँ पे पहली वेबसाइट देखने को मिलेगी, बस आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे पहली पोस्ट ही देखने को मिल जाएगी ये वाली, mobile में pc वाले software kese install kare। बस आपको इसे ओपन कर लेना है, या तो यहाँ पे आप लोग जैसे ही Exagear ऐप यहाँ पे सर्च करेंगे तो ये पोस्ट आपको देखने को मिल जाएगी। बस आपको सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है। ओके, कट करता हूँ अभी, थोड़ा सा आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे सबसे नीचे आपको आ जाना है। सबसे नीचे यहाँ पे देखने को मिल जाएगा how to fix, how to fix Exagear keyboard problem. यहाँ पे देख सकते हैं एक टाइमर चल रहा है। ये जैसे ही टाइमर कंप्लीट होगा यहाँ पे आपको एक डाउनलोड का लिंक देखने को मिल जाएगा, जहाँ से कि आप लोगों को एक ऐप्स को install कर लेना है, कीबोर्ड वाली ऐप्स को। मैं आपको बताता हूँ वो कैसे करना है। ओके, और यहाँ पे मैं आपको कुछ और भी बातें बता देता हूँ। यदि आप लोगों को Photoshop वगैरह कैसे यूज करना है वो भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, तो आप लोग चाहो तो वो भी देख सकते हो। ओके, तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा डाउनलोड आ गया, जिस पे कि आप लोग क्लिक करके इस ऐप को install कर लेंगे। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ वो कौन सी ऐप है। थोड़ा सा स्क्रॉल करता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, वो है ये वाली ऐप्स सोकी, उस ऐप का नाम है सोकी। आप लोग जैसे यहाँ पे टैप करेंगे सोकी, तो यहाँ पे आपका जो नोटिफिकेशन पैनल है ना, आपके नोटिफिकेशन पैनल में वो ऐप यहाँ पे कुछ इस तरह से शो हो जाएगा। अब जैसे ही मैं Exagear ऐप को ओपन करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं, अभी तो यहाँ पे कीबोर्ड वगैरह काम नहीं कर रहा है, लेकिन मैं जैसे यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल को स्क्रॉल करता हूँ, यहाँ पे शो की को मैं जैसे ही टैप करता हूँ ना, यहाँ पे देख सकते हैं हमारा कीबोर्ड यहाँ पे ओपन हो गया। अब मैं बहुत ईजिली कुछ भी टाइपिंग वगैरह कर सकता हूँ।
और जैसे अब आपको इसे ऑफ करना है इस कीबोर्ड को, तो फिर से आपको कुछ इसे नोटिफिकेशन पैनल स्क्रॉल करना है और यहाँ पे बस शो की पे फिर से आपको टैप कर देना है, ये आपका कीबोर्ड यहाँ से हट जाएगा। तो बहुत ही आसान मेथड था ये, आप लोग एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए। और यदि आप लोगों को इस Exagear ऐप से बाहर जाना है तो बस आपको फिर से फोर फिंगर टैप करना है, यहाँ पे एक क्विट बटन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बस आपको यहाँ से क्विट कर देना है। आप लोग बहुत ईजिली बाहर जा-, जाएंगे। और हाँ, ये आपका हमेशा यहाँ पे शो की में ही रहेगा, तो आप लोग चाहे तो इस ऐप को, डेटा को यहाँ से ऐसे टैप करके ऐप इन्फॉर्मेशन में जाके इसे फोर्स स्टॉप कर सकते हैं, तब यहाँ आके ये आपका नोटिफिकेशन पैनल से ऑफ होगा। और आप लोगों को ये नहीं पता है कि इसमें कैसे pc software वगैरह रन कर जा-, किए जाते हैं, तो आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैं एक एक करके इसके सारे वीडियो लाने वाला हूँ। और मैं आप लोगों को एक बात यह भी बता दूं, अब मैं सोच रहा हूँ कि Exagear के ना सारे के सारे एक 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 करके सीरीज लेके आऊँ। जैसे कि आज आप लोगों ने सीखा कि किस तरह से Exagear को अपने फ़ोन में सेटअप करना है। नेक्स्ट वीडियो में आप लोग यह जानेंगे कि Photoshop कैसे यूज किया जाता है। वैसे Photoshop की वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है, आप लोग चाहे तो आई बटन पे टैप करके उस वीडियो को देख सकते हैं। आप लोग फिर से नेक्स्ट वीडियो में यह जानेंगे कि मतलब फिल्मोरा वगैरह कैसे यूज करते हैं, क्रोम ब्राउजर वगैरह कैसे यूज करते हैं, यानी कि सारे के सब कुछ Exagear ऐप में हम लोग करने वाले हैं। तो आप लोग चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आने वाले वीडियो में आप लोगों को वो भी देखने को मिलेगा। बाकी प्यार बनाए रखिएगा, सपोर्ट करते रहिएगा। और नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को किस टॉपिक पे चाहिए वो भी आप लोग नीचे जरूर से कमेंट कीजिएगा। यदि आप लोगों ने अभी तक मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो जरूर से कीजिएगा, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.